हेलो एवरिवन कैसे आप सब आसा घरती को आप सब बहुत अच्छे होंगे तो अभी इवनिंग का टाइम हो रहा है तो इवनिंग का भी मैं जा रहीं कुछ खाने के लिए बनाने तो अभी और दो पहर में जो हुआ है मैंने बनाया था अज सेटाडे है तो आज मैं खिचरी और अब्टेश भी मिला हुआ है जो मिला वह अधा पिस्वा यह थे तो वही पीष्वाए हैं तो उसका भी मैं डिब द रखना हैं दृष्व data और बच्चें अभी स्वएथे दोगान से कुछ समान लाए तो मैं ये डिबब को नहीं ड्यूद को नव मैं द्धो दीती और मेरे किचन के डिब्बे ना जैसे जैसे खाली होते हैं जैसे जब भी खाली होते तब भी मैं इसको धो के फिर उसमें समान भरती हूं तो इस डिब्बे को अभी चीनी के डिब्बकों में धो दी थी और इसमें अभी चीनी मैंने डाल दिया है और ये दोपेर के बरतन धो क में रख दी थी तो इसमें सभी पानी सुग गया है तो इसको में रख देती हूं अपने जगह पे और अभी बना रही हूं मैंगी तो मैं अभी बना रही हूं मैंगी और ब्रेड तो पहले मैंगी को मैं बना लेती हूं तो अभी मैंने मैंगी डाल दिये चोटे-चोटे करके युकiben दोड़ें अगिस BUT dalी टाला के नगी मैजिए में बना लूगी उसके बपाद इसमें में ब्रेड डाल बनाऊंगी उसमें मैं मैं मैंसाले कट डाल काटके मैं डाल देती हूं नहीं करें मैंगी के 2जवागी निखाने के लिए जो के लिए चोड़ देती हूं और यह ब्रेड के मेन किनार मेकरा किनारा की टुकरे निकाल लेती हूं नहीं तो इस भी घठे नहीं फिर कि यह बच् Liquider के थोड़ा ती दहलं लगता है इसी वज़े से तो मैं इसको निकाल देती हूं अभी जितना ब्रेट मुझे बनाना है उतना निकाल देती हूं और इस ब्रेट के टुकरे को ना इसको मैं फेकूंगी नहीं इसको मैं दूद में डालके और हम लोग खा जाते हैं तो अभी मैंने कर लिया है इसके किनारे निकाल लिया है अब इसमें मैं पहले में तवा चगा दालेती हूं और मैगी इसमें एक चमच डाल देती हूं मैगी को और इसके उपर से और एक ब्रेड इसमें उपर से पानी डाल के और इसी तरह के से मैं बना लेती हूं और तवा पर सेख लूँगी तो यह देखिए और एक मैने ब्रेड लिया है इसमें इसके उपर मैगी डाल दीया है और पानी दोनों बेड में पानी डाल देती हूं इसको थोड़ा से दबा देती हूं और इस्को तब limits नने टेल लाठा तब पे और फीर इस खो पलेट लूंगी तो इसी तरह से मैं बना लेती हूं मैगी और ब्रेड कर दो कर दो कर दो कर दो तो बस यह हमारा भी ब्रेड और मैगी बन गया है और मैं भी बच्चों को दे देती हूं खाने के लिए और मैगी ना बच गया था ब्रेड मैगी बनाने के बाद यह एक्ष्रा मैगी था तो मैं इनको खाने के लिए देती हूं तो यह खा लेते हैं और टीवी देख रहे हैं वे सब तो फ्रेंस यहां पे मैं एक के बारे में बढ़ाना चाहती थी जहां अप फिरी में प्रोड़ेक्ट पासकते हैं जैसे की जूते कपड़े इस अप का नाम है लाइम रोड तो लाइम रोड का लिंक मेरे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में रहेगा आप यहां से डाउनलोड कर सकते हैं और आप फिरी में समाने पा सकते हैं तो चलो मैं इसके बारे में थोड़ा सा कोई आप सबको बता देती हूँ तो फ्रेंस इस टाइम पे चल रहा है लाइम रोड पे बहुत ही अच्छा और फर इस टाइम पे आप अपने फेवरेट प्रोड़क्स फिरी में खड़ी सकते हैं बस आपको अपने फ्रेंस को इन्वाइट करना है और आप अपने फेवरेट प्रोड़क्स मुप्त में पा सकत फिरी प्रोडक्ट पाने के लिए लाइम रोड पे लोग इन करना है और हॉम पेज पे करदा प्राइज का वेनर लगा हुआ है उसमें किलिक करना है फिर आप अपने फेवरेट प्रोडक्ट के नीचे लिखे हुए करदा प्राइज पे किलिक करना है और उसके बाद आप अप आपके फ्रेंस जैसे ही आपके भेजे हुए लिंक पर किलिक करेंगे इस एप को इंस्टोल करेंगे आपके प्रोडेक्ट का प्राइज 50% से 100% तक कट हो जाएगा और आप इसे फिरी में ओडर कर सकते हैं जल्दी किजी ओफर सिर्फ 24 गंटे के लिए हैं आपके दोस्त को आपके दोस्त को आपका प्रोडेक्ट दिखाए देगा प्राइज किलिक करने पर आपके दोस्त को लाइम रोड एप फोन नंबर या ओपीडी जो भी वो डाल कर लॉग इन कर सकते हैं आपके लॉग इन करते ही आपका साथ ही आपके दोस्त को 50 रुपे का फिरी कूपन मिल जाएगा जिसे यूज करके आपके दोस्त लाइम रोड के अच्छे कलेक्शन के साथ पहली सौपिंग स्टार्ट कर सकते हैं है ना डबल फाइदा यह देखें यहां पर डुगू का बैठने का स्टाइल यह अपना तक्या में स्टूल में तक्या बखके और यह बैठा है डुगू तक्या पर क्यों बैठे हो डुगू कि दा से को कौन सा काटून है तक्या पर क्यों बैठे हो तुम बैठे हैं क्यों बैठे हैं वह तो पूछ रहा है अब यह देख रहा है कार्टून पर क्यों बैर से तक आया तो भी सूर बड़ा एक बार और हुए रिजाईगी तो बोलो श्री राम चंदर की है श्री श्रस इस नहीं सी बात मैं लंका पती रावन हूं रावन उन दुछ मनुश्यों पर मैं आपना सब्सक्त नहीं करता तो अभी मैं रात का खाना बना रही हूं तो रात के खाने में मैं बना रही हूं यह लॉंग की फली और यह आलू तो इसका मैं भुजिया बनाऊंगी बस तेल से इसको भुजना है और पानी वगरा कुछ नहीं दालूंगी तो मैं अभी कराई में तेल लिए मैंने इसमें हींग और ढल देती हूँ और पियाज डाल देती हो और मिर्ची भी डाल देती हूँ इन सब को भून लुगी अच्छी तरह से उसके बाद मैं इसमें लॉंकी फली और आलू डालूँगी और देखिए अभी यह हमारा प्याज वगेटा भून चुका है इसमें मैंने डाल दिया है लॉंकी फली और आलू भी डालूँगी और इन सब को मैं अच्छी तरह से ढख ढख के ही भूनूँगी और अभी मैं आलू भी डाल देती हूं और इसमें ना एक चम्मच बस नमक डालूँगी और मसाले जो है बाद में डालूँगी यह आधा कुक हो जाएगा उसके बाद में मसाले डालूँगी तो अभी यह मैंने नमक डाल दिया है और इसको मैं ढख दूँगी अभी तो इस तरह की लॉंकी फली की सबजी मैं बनाती हूँ और कभी-कभी ना इसमें मैं टमाटर वगेरा डाल के और गिरेवी वाला भी बनाती हूँ थोड़ा सा गिरेवी होना चाहिए वैसर लॉंकी फली की सबजी बनाती हूँ अभी में यह हमारा आधा कुक हो चुका ही ने मसाले डाल देती हूं तो मसाले में मैं ज़्यादा कुछ ने सुच पूंदे जिसा है मुझा बस जीरपवडर्ड़ डाला है और बच्चे का पुर्टा काने का मन्का तो मैं पुर्टे बना देती हूं, इस तरह का त्रिंगल पुर्टे, तो बस अभी यह हमारा रात का खाना बन गया है, और अभी खाना कोई नहीं खाने के लिए खुज रहा था, तो मैं अभी डुगु को बैटके खिला रही थी तो अभी बस डुगु ही खा रहा है तो बस अभी ये थोड़ा हो गया था थोड़ा टाइम तो सब लोग ने खाना वगेरा खा लिया था तो मैं बरतन दो लेती हूं और आज सुबह सुबह ऐसा हुआ ना बहुत बड़ा नु को कर रबर कैसे लाएंगे तो अभी डाल बनाने में फिर हम लोगा दिक्कत हो जाएगा तो हमारे घर पे ना एक टाइम चावल जरूर बनता है तो चावल के साथ डाल भी चाहिए यह चाहिए तो पता नहीं बच्चों को कैसे डाल के बिना कैसे अब देखते हैं मिलेगा त तो एक कूकर कर अबर लाना पड़ेगा और अभी बस यह हमारा सारा काम हो गया था तो बरतन भी दूल चुकी थी तो बस मैं इस वीडियो कहीं पैयान करती हूं अगर मेरी वीडियो आप सबको पसंद आए तो एक लाइक कर दीजेगा और मेरे चैनल पे